उतावले पन से कैसे बचे हैं। उसे इंसान के साथ अपनी पहले मुलाकात को याद कीजिए। जिसके साथ आपकी कई आदते मिलती हैं। जब आप ये सुनते हैं कि सामने वाला व्यक्ति भी आपकी तरह ही सोचता है। या आप से मिलती जुलती पशंद रखता है तो आप उनके साथ खुल कर बात करने के लिए उतावले हो जाते हैं और सामने वाले ब्यक्ति को ये बताने लगते हैं कि कैसे आप दोनों विल्कुल एक जैसे हैं ये उतावलापन सामने वाले वेक्ट को ऐसा एसास दिलाता है कि आप अकेले और बिना कोई दोस्त वाले वेक्टी हैं इसलिए इस बात की पूरे आसार हैं कि वो आप में ज़्यादा दिल चस्पी ना ले इसी कारण हमें ये सीखना जरूरी है कि हम कैसे इस उतावले पन की आदत को दूर करें हमारी अगली तकनीक आपको यही सिखाएगी आप कैसे अपने उतावले पन की आदत को दूर कर सकते हैं जब आपको कोई ऐसा ब्यक्ति मिले जो आप से काफि मिलता जुलता हो तब आप तेजी से किसी भी निसकर्स पर ना पहुशें अपनी हर आदत को धीरे धीरे उनके सामने लाएं जितना आप उनको अपनी आदते बताने के लिए इंतजार करवाएंगे उतना ही आप पे आतम विश्वास ब्यक्ति के तोर पर उभर कर आएंगे इसके बाद आप एक और प्रिस्थिती के बारे में विचार कीजिए जहां आपको सामने वाले ब्यक्ति से शम्मान और प्रेम की आउशकता है जो हम सब को देती हैं तो क्या ऐसी भी कोई तकनीक है जिससे आप सामने वाले विक्ति का प्रेम या आदर हासिल कर सकते हैं इसके लिए आपको बस एक साधरनर सी बात ध्यान में रखनी है कि जब आप किसी से बात करें तो हमेशा बातचीत की सुरुआत सामने वाले विक्ति के बारे में बात करके करें ना कि खुद के बारे में इसका कारण ये है कि हम जब भी किसी व्यक्ति को ये बताते हैं कि हमारे मन में उनके प्रति कितना सम्मान है तो वो अपने ही तो वो अपने आप ही सम्मान देता है। अब जब इतनी सारे तक्नीके सीख चुके हैं तो ऐसा संभव हर कि लोग ये देखने लगें कि आप हर व्यक्तिशे इतनी ही गरम जोसी के शाथ मुश्कुरा कर बात करते हैं इसका सर ये भी हो सकता है कि लोग समझना बंद कर दें कि आप उन्हें अपने लिए एक विसेश व्यक्ति मानते हैं हमारी अगली तक्नीक आपको ये सिखाएगी कि कैसे लोगों को ये महसूस करवाएं कि वो एक खास व्यक्ति हैं आप जब भी किसी व्यक्ति से मिलें तो उस व्यक्ति के लिए विसेश परकार की मुस्कुराहट अपने दिमाग में सोच कर रखें जो व्यक्ति आपके लिए जितना खास है उसे उसी परकार के मुस्कुराहट दें हर जगह पर एक ही तरह की मुस्कुराना आपके मुस्कुराहट को लोगों के लिए जूटा साबित हो सकता है इसलिए जो लोग आपके बेहत करीब हैं उनको एक विसेस मुस्कुराहट दें ताकि उन्हें ये ऐसास हो कि वो आपके जीवन में एक विशेस अस्थान रखते हैं इसी के साथ समरी यह समाप्त होती है मिलते हैं अगले स्रीज में तब तक के लिए धन्यवाद